साथियों, जीवन पे जब हम बड़े लक्षों की तरफ आगे बढ़ते हैं, तो कई बार ये देखना भी जरू ही होता है, कि हम चले कहां से थे, शुरूवात कहां से थी की, और जब उसको याद करते हैं, तभी तो हिसाब किताब का पता चलता है, कि कहां से निकले और कहां प हमारी उपलब्दिया कैसे रही हैं, हम अगर 2014 से पहले के दिनों को याद करें, उन दिनों को भूलना मत साथियों, तब जाकर के ही आज के दिवसों का मुल्य समझ आएगा, आज की परिस्तितियों को देखे, पता चलेगा, साथियों, देश ने बहुत लंबा सपरताय किया 2014 से पहले अखमार की सुर्खियों बरी रहती थी, हेडलाइन बनी रहती थी, टीवी के पर चर्चा होती रहती थी, बात क्या होती थी, बात होती थी लूट और खसोट की बात होती थी, बात होती थी ब्रक्ताचार की, बात होती थी गोटालों की, बात होती थी भाई भती ज योजनाओं की लेकिन वक्त बदल चुका आज चर्चा होती है सरकारी योजनाओं से मिलने वाले लाव की कि सिर्शा से कोई समादेवी शिर्मोर से हमारी कोई समादेवी कह देती है कि मुझे यह लाव मिल गया आखरी घर तक पहुंचने का प्रयास होता है गरीबों के हक का पैसा सीधा उनके खाते में पहुंचने की बात होती है अच चर्चा होती है दुनिया में भारत के स्टार्ट अप की अच चर्चा होती है बर्ल बैंक भी चर्चा करता है भारत के इज आप डूइंग बिजनेस की अज हिंदुस्तान के निर्दोष नागरिक चर्चा करती है अपराधियों पर नकिल कसने की हमारी ताकत की ब्रस्त्राचार के खिलाब जीरो टॉलरंस के साथ आगे बढ़ने की 2014 से पहली की सरकार ने ब्रस्त्राचार को सिस्ट्रिम का जरूरी हिस्सा मान दिया था तब की सरकार ब्रस्त्राचार से लड़ने की बजाए उसके आगे गुटने टेक चुकी थी तब देश देख रहा था कि योजनाओं का पैसा जरूरत मन तक पहुंचने के पहले ही लूट जाता है लेकिन आज चर्चा जंदन खातों से मिलने वाले फाइदों की हो रही है जंदन आधार और मोबाईल से बनी त्री शक्ती की हो रही है पहले रसोई में दुवा सेहने की मजबूरी थी आज उजवला योजना से सिलेंडर पाने की सहुलियत है पहले खुले में सौच की बेबसी थी आज घर में सौचारे बनवाकर सम्मान से जीने की आजादी है पहले इलाज के लिए पैसे जुटाने की बेबसी थी आज हर गरीब को आईशमान भारत का सहारा है पहले ट्रीपल तलाग का डर था अब अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ने का होसला है साथियों 2014 से पहले देश की सुरुख्षा को लेकर चिंता थी आज सर्जिकल स्ट्राइक एर स्ट्राइक का गर्व है हमारी सीवा पहले से जादा सुरुख्षी थै पहले देश का नौर्थिस अपने असंतुलित विकात से भेद भाव से आहत था दुखी था आज हमारा नौर्थिस दिल से भी जुडा है और आदुनिक इंफ्रास्टक्टर से भी जुड रहा है सेवा सुसासन और गरीबों के कल्यार के लिए बनी हमारी योजनाओं ने लोगों के लिए सरकार के माई नहीं बदल दिये अब सरकार माई बाप नहीं है वो वक्त चला गया अब सरकार सेवक है सेवक जनता जनारदन की सेवक है अब सरकार जीवन में दखल देने के लिए नहीं बलकि जीवन को आसान बनाने के लिए काम कर रही है बीते वर्षों में हम विकास की राजनीती को देश की मुख्यधारा में लाए है विकास की इसी आकांच्छा में लोग स्थीर सरकार चुन रहे हैं डबल इंजिन की सरकार चुन रहे हैं